नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों, कुछ दिन पहले निदेशालय द्वारा एक प्रेस नोट जारी किया गया था सेकंड ग्रेड वेटिंग लिस्ट में जो चयनित है उनकी ज्वाइनिंग के संबंध में। तो उसके लिए दोस्तों आपको पता है कि जो अपने सात तो संभाग हैं और दो और ऐड कर दीजिए, पाली और चूरू, नौ मंडलों को जो है एक तरीके से अलग अलग अभ्यर्थियों को आवंटित किया गया था। उस प्रेस नोट में उनके रोल नंबर भी थे, मैंने उस बारे में वीडियो भी आपको बना के उपलब्ध करवाया था। तो दोस्तों उसके लिए अब कल यानी कि बाईस अक्टूबर को, जी हाँ दोस्तों बाईस दस बाईस अक्टूबर को जो है काउंसलिंग के माध्यम से फिर ज्वाइनिंग की सारी प्रोसेस है और जो है कार्यादेश उपलब्ध उसमें जो है बिल्कुल अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। और फिर जो है शायद दस दिन का समय है, ऑलमोस्ट दीपावली तक का लगभग आप समझ लीजिए दस बारह दिन का समय है उनको वहाँ पे ज्वाइन करने के लिए। तो सारा शेड्यूल दोस्तों पता है, लेकिन इसमें दिक्कत ये हो गई कि किस मंडल में जो है किस समय या फिर जो तारीख तो सभी को पता है ऑलमोस्ट, बट अभी तक कोई ऐसी उसके संबंध में सूचना नहीं थी। तो उसके लिए दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं बीकानेर की। तो देखिए मंडल में प्रतीक्षा सूची के सैंतीस अभ्यर्थियों की काउंसलिंग जो है वो कल है, यानी कि बाईस तारीख को लोक सेवा आयोग यानी कि आरपीएससी की Second Grade 2018 की वेटिंग लिस्ट में चयनित और बीकानेर मंडल आवंटित सैंतीस अभ्यर्थियों की काउंसलिंग बाईस अक्टूबर को संभागीय संयुक्त निदेशक के कार्यालय में होगी। तो दोस्तों जो है संयुक्त निदेशक या फिर सह निदेशक होते हैं, उन्हीं के पास से ये ज्वाइनिंग के ऑर्डर जारी होते हैं। जैसा आपको पता हो कि डीवी वगैरह सारा जो थर्ड ग्रेड का होता है वो सारा आपके कहाँ से, जिला परिषद से, मतलब डिस्ट्रिक्ट लेवल से चीज़ें होती हैं। और ठीक वैसे ही सेकंड ग्रेड की जो होती है वो संभाग लेवल से या कह दीजिए मंडल लेवल से होती है। संभागीय संयुक्त निदेशक तेजा सिंह द्वारा जारी कार्यक्रम के अनुसार निदेशालय द्वारा बीकानेर मंडल को प्रतीक्षा सूची के विभिन्न विषय के सैंतीस अभ्यर्थियों को नियुक्ति देने की अभिशंसा की गई। उसी क्रम में इन अभ्यर्थियों को नियुक्ति देने के लिए बाईस अक्टूबर को सुबह साढ़े नौ बजे से पंजीकरण होगा। उसके बाद साढ़े दस बजे वरीयता निर्धारण होगा, मतलब कि सबसे पहले रजिस्ट्रेशन होगा कि कौन कौन अभ्यर्थी आए हैं, और उसके बाद जो है साढ़े दस बजे वरीयता निर्धारण। अब इसमें वरीयता कैसे निर्धारित होती है, देखिए इसमें वरीयता सबसे पहले दिव्यांग, फिर विधवा, परित्यक्ता यानी कि विडो और जो डिवोर्सी हैं वो, फिर गंभीर बीमारी, एकल महिला, मतलब जिनके पास जो है पिताजी की, भैया की या हस्बैंड की ऐसी कोई सुविधा नहीं है तो अकेला उनका सारा बिल्कुल जॉब का कार्यक्रम है। फिर भूतपूर्व सैनिक, एक्स सर्विसमैन, उनको फिर सामान्य अभ्यर्थी जो है सबसे लास्ट में होते हैं। अभ्यर्थी अपने विषय में रिक्त पदों की सूची से अपने इच्छित स्थान का चयन कर सकेंगे। तो सबसे पहले आपको पूरी लिस्ट दी जाएगी, उस लिस्ट में उस संभाग के या यूँ कहें मंडल के अलग अलग स्कूलों के नाम होंगे सारे, और उस लिस्ट को जो है आप बिल्कुल ऐसे पूरे उसमें अपना जो है चयनित कर सकते हो कि मुझे कौन सी स्कूल चाहिए। तो पहले जिनका हो जाएगा तो फिर वो स्कूल अपने आप एक तरीके से वो ब्लैक कलर में ऐसे दिखाएंगे, और जो स्कूलें खाली होंगी वो फिर ऑप्शन आपके पास उपलब्ध रहेंगे। और संयुक्त निदेशक कार्यालय द्वारा मंडल में रिक्त पदों की सूची भी जारी कर दी गई है, तो वो आप जब जाओगे काउंसलिंग में मिल जाएगी। यूँ भी अभी अपने जो निदेशालय की वेबसाइट कह दीजिए या फिर शाला दर्पण जो है उस पर ये चीज़ें अवेलेबल रहती है कितने पद हैं, बट वो किन पदों पे भर्ती करवाते हैं या किन पदों पे नियुक्ति देना चाहते हैं वो हमें नहीं पता रहता है। तो वो तो आपको Counselling में जाने पर ही पता चलेगा। तो साढ़े ग्यारह बजे Counselling शुरू हो जाएगी, उससे पहले जो है रजिस्ट्रेशन का और फिर जो मेरिट डिसाइडिंग है वो कार्यक्रम शुरू होगा, मतलब किसको पहले अवसर दिया जाएगा। तो उसके बाद फिर नियुक्ति आदेश जारी हो जाएंगे, फिर स्कूल में जाके आपको ज्वाइनिंग लेनी है और उसके बारे में हमने पिछले वीडियो में बताया था कि कब तक ज्वाइनिंग की सारी डेट्स वगैरह है। अब दोस्तों बात करते हैं पाली के बारे में। तो वैसे सात संभाग है, उन सात संभागों के जो अलावा पाली और चूरू भी जो है एक तरीके से संभाग लेवल या यूँ कहें मंडल लेवल के माने गए हैं। तो देखिए इसमें जो है प्रतीक्षा सूची में चयनित और पाली मंडल के आवंटित अभ्यर्थियों की पदस्थापना Counselling शुक्रवार को संयुक्त निदेशक स्कूल शिक्षा विभाग संभाग कार्यालय में आयोजित की जाएगी। संयुक्त निदेशक अजय कुमार वाजपेयी ने बताया कि Counselling में अंग्रेजी के तैंतालीस, हिंदी के एक, गणित के इक्कीस, संस्कृत के दस, विज्ञान के छः और सामाजिक के तीन अभ्यर्थियों को जो है पदस्थापन दिया जाएगा। कार्यक्रम बिल्कुल सेम रहने वाला, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो दोस्तों अपडेट इन दोनों जो है मंडलों की ही है। अब इसके अलावा जो है सात मंडल और रह गए हैं, जैसे अपने जोधपुर है, जयपुर है दोस्तों, बीकानेर का मैंने बताया, पाली का बताया, चूरू हो गया, उदयपुर हो गया, भरतपुर हो गया और दोस्तों अपने अजमेर हो गया। तो ऐसे करके सात संभाग या यूँ कहें छः संभाग और रह गए हैं और सात मंडल चूरू भी रह गया है। तो अब इसके लिए क्या किया जाए, तो बिल्कुल प्रोग्राम कल ही है, चाहे इसके बारे में अपडेट आई हो चाहे नहीं आई हो, कल सुबह आपको वहाँ उपस्थित हो जाना है। तो अब कई सारे बच्चे कहेंगे सर अब कैसे जाएँ, इतनी जल्दी कोई साधन भी नहीं है आवागमन का। तो बहुत ईजी सा तरीका है, आप एक कोई गाड़ी किराए पर ले लीजिए। मैं सच बता रहा हूँ आपको पर्सनल एक्सपीरियंस, तो उसके माध्यम से आप वहाँ पहुँच जाइए। बहुत बार जब ज्वाइनिंग का मैटर होता है या Counselling का होता है, इस एक तरीके से जो अभी ये लास्ट ही प्रोसेस है अभी, तो उसमें आप बिल्कुल गाड़ी लेके जाइए, पाँच हज़ार नहीं पंद्रह हज़ार भाड़ा लग जाएगा, तो भी वो जब आप ज्वाइन कर जाओगे तो एक महीने की जब तनख्वाह आएगी ना तो सब कुछ भरपाई हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं तो ये समझता हूँ कि आपको सुबह नौ बजे के आसपास, दस बजे पहुँचो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा लेट भी चलो चल जाएगा, एक ही दिन का कार्यक्रम है, बट नौ बजे आपको वहाँ पहुँचना है। जो भी आपको संभाग आवंटित किया गया, अब कहाँ पहुँचना है, तो जैसे मैंने अभी बताया, कई सारे कमेंट्स भी आए थे कि सर कहाँ से ज्वाइनिंग की प्रोसेस होती है, क्यों थर्ड ग्रेड की ज़िले लेवल पे है, सेकंड ग्रेड की अपने संभाग या मंडल लेवल पे है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि संयुक्त निदेशक या यूँ कहें अपने जो दोस्तों जॉइंट डायरेक्टर जिनको कहते हैं, जॉइंट डायरेक्टरेट जिनको ऑफिस कहते हैं एक तरीके से, तो उसमें आप पहुंच जाइए। गूगल पे मैप में सर्च कर लीजिएगा, आपको सारे बिल्कुल मिल जाएंगे। और लगभग नौ है, अजमेर, भरतपुर, बीकानेर, चूरू, जयपुर, जोधपुर, कोटा, पाली और उदयपुर। और अब एक और बात कि अब कई सारे अभ्यर्थियों के मन में सर क्वेश्चन है कि कल इसके बारे में हम जानकारी चाहें तो कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह हमें उपलब्ध कराइए। तो कॉन्टैक्ट का जो पूरा पीडीएफ है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और एड्रेस भी है जिस पे आप जाके आप सारे जो है ये संयुक्त निदेशक वगैरह जो भी हैं इसके अधिकारी वगैरह, तो उनके आप जो है फ़ोन नंबर वगैरह सब अवेलेबल है, पर्सनल नंबर भी है, टेलीफोन नंबर भी है, तो आप उनसे बात करके और ज़्यादा स्पष्ट जानकारी ले सकते हो कि कितने बजे कार्यक्रम शुरू हो रहा है Counselling का। तो ये है दोस्तों इस वक्त की डिटेल।
और एक बार फिर से आप सभी को शुभकामनाएं जो आप चयन से यहाँ तक पहुँचे हो, और आशा और उम्मीद करता हूँ कि आप आगे जाके भारत के उस भविष्य को उज्जवल करने का कार्य करेंगे और साथ ही साथ एक तरीके से अगली जो भी आप भर्ती की तैयारी करें, चाहे वो फर्स्ट ग्रेड हो, चाहे अगर कॉलेज लेक्चरर की करें, तो उसमें भी आप सफलता अर्जन करें और अपने और माता-पिता का नाम रोशन करें। इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं दोस्तों, और नेक्स्ट जो भी अपडेट आएगी तो मैं आप तक पहुंचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।